उत्राकर्ण ग्लोबल इंवेस्टर सम्मिट 2023 को लेकर सयुक्त राज अमिराथ UAE दौरे की दूसरे दिन निवेश के लिहास से बड़ी काम्याभी मिली मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी की मौजूदगी में 3,550 करोड के MOU हुए वहीं UAE में दो दिन के भीतर कुल 15,475 करोड के निवेश प्रस्तावों को मन्जूरी मिल चुकी है CM पुशकर सिंग धामी ने सबी उद्योग घरानों को 8 और 9 दिसंबर को दैरादून में आयुजित होने वाले इंवेस्टर सम्मिट का निमेंतरन भी दिया इस दोरान कैबिनेट मंत्री डॉक्टर धन सिंग रावत भी मौजूद रहे कारिकरम में CM धामी ने कहा कि रियल स्टेट शेत्र में UAE ने बड़ी प्रगति की है यहां की प्रसेद इमारते विश में एक बड़ा कीरती मान स्तापित कर चुकी है उत्राखन भी अपने शेहरों को सून योजित विकास और नए शेहरों की स्तापना को UAE के साथ सैयोग का इच्छुक है सरकार निवेशकों को राज्य में सभी प्रात्मिक अवशक्ताय सुविधाय उपलप्त कराने को हमेशा तक पर है यही वज़े है जो लंदन, बर्मिंगम और दिल्ली रोडशों में 40,000 करोड से अधिक के निवेश प्रस्ताव प्राप्त हुए CM धावी ने कहा कि प्रधान मंत्री नरिन मोदी के मार्क दर्शन से उत्राखन में 5 वर्शों में करीब एक लाग पचास हजार करोड से अधिक की परियोजनाय सुईक्रत हुई है राजमे निवेश का बहतर माहौल है कल दो दिन से दुबई में आज दिन में यहाँ पर परमुख लोगों से कुछ परमुख लोगों से भेट हुई थी उन सभी से मैंने आगरत किया है कि आठ और नौ दिसम्बर को हमारा इंवेस्टर सम्ट दहरादून के अंदर आयजित होगा मैं आप सब लोगों से भी आप सब को निमंतर देने के लिए आया हूँ कि उत्राखंड आप लोग आईए कम इंडिया विजिट उत्राखंड इंवेस्ट उत्राखंड और लोगों को प्रिरीद करिए और इसले करिए कि उत्राखंड एक ऐसा राज्य है जहां पर कानूं ब्यवस्ता अच्छी है और प्रकृति के द्वारा जो प्रदत चीजे हैं मैं मेड नहीं हैं गौड मेड हैं और वो एक ऐसा इस्तान है जहां जन्म लेना तो मैं समस्ता हूं किसी का भी जन्म कहीं होगा तो वह इस्वर की किरपा से होगा या इस्वर की इच्छा से होगा लेकिन कर्म करना हमारे हाथ में है उस उत्राखंड में जहां की कानून ब्य जारत वर्स्त में सबसे कम कहीं है, तो उत्राखंड में हमने 30 से भी ज्यादा वहां पर ऐसे नई पॉलिसी बनाई है, बहुत सारी पॉलिसी जो हमारी पहले से चल रही थी, उनको हमने लिबरल किया है, वो हमारी वेबसाइट पर और जो भी संचार के माद्दे में उन सब पर क्लब्द है, ऐसे बहुत सारे काम हमने किये हैं, और हमारे प्रधान मंत्री जी के आसिरवाद से, हम इन्वेस्टर सब्मिट को आगे बढ़ा रहे हैं, जैसे वो जब गुजरात के मुख्य मंत्री थे, उस समय उन्होंने बाइबरेंड गुजरात सुरू किया था, और उसी फ्लाइड दिन भर में पूरे भारतवर्स के अंदर जाती हैं, और पंतनगर जो हमारा सिटकूल एरिया है, एक बड़ा सिटकूल वहां पर पहले से बना हुआ है, वहां पर अंतरास्टी एरपोर्ड भी बना रहे हैं,